हेलो फ्रेंड्स तो कैसे हैं आप सब लोग? राधे राधे, आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो यहाँ पर एक spicy और बहुत ही चटपटे से मटर पराठे बनाकर रेडी किए हैं। वीडियो को आपको एंड तक देखना पड़ेगा इसके लिए। यहाँ पर मटर मैंने बॉईल करने रख दी थी, साथ में एक आलू इसमें डाल दिया था क्योंकि मटर अकेली के पराठे थोड़े से फैले फैले से बनते हैं। इस आलू की मदद से वो अच्छे से मैश हो जाती हैं, अच्छे से मिल जाते हैं। मटर तो वो पराठे से, हमारे पराठे से जो बाहर नहीं निकलती है। तो मैं पटा, इसको फोक के या स्पून की मदद से इसको हम इस तरह से मैश कर लेंगे। मैश करने के बाद इसमें सारे मसाले ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने धनिया ऐड कर दिया है। हरा धनिया इस इस टाइम बहुत भरपूर मात्रा में आता है। कुछ ड्राई मसाले ऐड कर देंगे, लाल मिर्च, नमक और धनिया पाउडर और थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी हल्दी। तो बस इसको मैं अच्छे से मसाले को मैश कर लेंगे, हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे। इस तरह के पराठे बहुत ही स्वादिष्ट और खाने में बहुत अच्छे लगते हैं और बच्चों को, खासकर बुज़ुर्गों को बहुत पसंद आते हैं। इस तरह के हेल्दी से मटर बच्चे खाना पसंद नहीं करते हैं। इस तरह से पराठे में बनाकर दोगे तो आपके बच्चे बहुत ही इंजॉय करके खाएँगे। तो यहाँ पर बनाने की पूरी प्रोसेस कर ली है। तो यहाँ पर मैं लोई को बनाकर इस तरह से हाथ की मदद से बड़ा थोड़ा सा बड़ा कर रही हूँ। अब इसमें अपना मसाला ऐड करके रखकर इसमें इसको चारों तरफ़ से गोल गोल घुमाऊँगी, ये इसको बंद करने के लिए। तो ये हमारा लोई अच्छे से बंद हो चुकी है। अब इसको भी मैं हल्के हाथ से थोड़ा सा आटा लगाकर इस तरह से हल्के हल्के हाथ से दबाऊँगी, जिससे ये थोड़ी सी बड़ी हो जाए और इसमें से मसाला ना निकले। अब इस, इसके लिए हम एक spicy चटनी रेडी करेंगे। यहाँ पर तीन टमाटर को मैंने अच्छे से सेक लिया था। इनको भूनने के बाद मैं सभी मसाले को अच्छे से।